ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघवराम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं वृश्चिक राशि की महिलाओं के वैवाहिक जीवन के बारे में। वृश्चिक राशि की महिलाओं का शादी कब होता है, इनका संतान कब होते हैं, इनका इनके पति के साथ संबंध कैसे रहते हैं और इनका शादी के बाद इनका पारिवारिक जीवन कैसा होता है। अभी मैंने कुछ समय पहले जो वृश्चिक राशि के वैवाहिक जीवन के बारे में जो वीडियो बनाया, तो चूँकि वो स्त्री और पुरुष दोनों के लिए था, जिसमें मेरी बहुत सी महा बहन बेटियों का कमेंट आया कि आप स्त्रियों के लिए अलग से वीडियो बनाइए, और वो मुझे कमेंट बहुत अच्छा भी लगा। इसलिए आज हम वृश्चिक राशि की महिलाओं के वैवाहिक जीवन के बारे में बात करेंगे। अब मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में बताया है कि वृश्चिक राशि की जो लड़कियां होती हैं ये बहुत सुंदर होती हैं, बहुत तेज तर्रार होती हैं, खेल कूद में भी इनको बड़ा अच्छा अनुभव होता है। इसके अलावा गृह कार्य में भी ये दक्ष होती हैं, सिलाई कढ़ाई आदि भी इनके अंदर एक विशेष गुण होता है। इसके अलावा भी ये और भी बहुत सी चीज़ों की जानकार होती हैं, जैसे मेहंदी लगाना और ब्यूटी से संबंधित बहुत सी चीज़ें इनके अंदर होती हैं। और ये जो कार्य शुरू करती हैं तो इस कार्य के अलावा भी ये अपने जीवन में कुछ ना कुछ नया सीखती रहती हैं। अब चूँकि वृश्चिक राशि की जो लड़कियां हैं ये पहले अपनी शिक्षा दीक्षा पूर्ण करती हैं, उसके बाद ये नौकरी आदि प्रारंभ करती हैं। अगर इनको व्यापार बिजनेस का भी कुछ करना रहता है तो ये अपने व्यापार में पूर्ण एकाग्र होकर काम करना प्रारंभ करती हैं। वैसे ये कला के क्षेत्र में अच्छी वकील, अच्छे डॉक्टर, अच्छी समाज सेवा आदि में बहुत नाम कमाती हैं। तो जब इनकी उम्र 24 से 28 वर्ष के बीच होती है तब इनके शादी का सुंदर योग बनता है। इनकी शादी बहुत अच्छे व्यक्ति से होती है।
और ये अपने जीवन में बहुत से जो सपने हैं, इनको यहीं से इनका साकार होना प्रारंभ होता है। तो इस प्रकार देखा जाए तो वृश्चिक राशि की जो लड़कियाँ हैं, इनका लोगों के अनुसार तो ये हुआ, अब लड़की 24 से प्लस हो गई तो लेट हो रहा है, ये है। तो दूसरों की बुराई करने में लोग पीछे नहीं हटते हैं। जबकि सत्य यह है कि वृश्चिक राशि की लड़कियाँ जब तक अपनी पढ़ाई पूरी करके कोई काम, व्यवसाय नहीं पकड़ लेती हैं, तब तक ये शादी जल्दी करना कम पसंद करती हैं। ये अलग बात है कि इनके घर वाले अच्छा रिश्ता मिल गया, अच्छा लड़का मिल गया, थोड़ा जल्दी शादी कर दिए, लेकिन यह है कि अगर इनकी पढ़ाई लिखाई अधूरी रह जाती है तो जीवन भर यह संताप इनको सताता रहता है। क्योंकि शादी के बाद बहुत कम ही लड़कियाँ हैं जो अपनी पढ़ाई पूरी कर पाती हैं, क्योंकि वो अपने एक पारिवारिक जीवन में इस तरह से उलझ जाती हैं कि उनको पढ़ने लिखने का फिर उतना अवसर नहीं मिलता है। लेकिन कुछ लड़कियाँ हैं जो बहुत हिम्मती साहसी होती हैं, वो अपने कार्य, गृह कार्य को करके अपना समय निकालकर पढ़ाई पर पूरा ध्यान देती हैं और सफलता प्राप्त करती हैं। यहाँ तक कि अच्छे अच्छे I S P C S की जो महिलाएँ हैं, इनको आप देखोगे कि शादी के बाद इनका जीवन बहुत सफल हुआ है। तो आइए हम इनके जीवन के विषय में विस्तार से बात करते हैं। धन स्थान, कुटुंब स्थान, वाणी स्थान। अब आप देखेंगे कि जब वृश्चिक राशि की महिलाएँ शादी के बाद अपने ससुराल में आती हैं तो ये अपने सेवा से सबको प्रसन्न करने की कोशिश करती हैं। सबको भाग के इनका भी काम करेंगी, भाग के उनका भी काम करेंगी। तो जो ये अधिक काम करने लगती हैं, और आप देखोगे कि ज़्यादातर चूँकि ये काम बड़ी जल्दी जल्दी करती हैं तो लोग इनकी प्रशंसा कम करते हैं। ये अपने घर के हर सदस्य की सेवा भाव करती हैं, लेकिन इनके वैसे तो ये है कि इनके चचेरे ससुर, देवर, ज्येष्ठ आदि इनका सम्मान करते हैं, लेकिन स्त्रियाँ विशेषकर इनके घर की जो होती हैं वो इनकी ज़्यादा प्रशंसा नहीं करती हैं, जबकि ये प्रशंसा की भूखी होती हैं। इनकी प्रशंसा कर दो तो ये थकी हारी सब थकान दूर, खाली इनको सत्य बोल दो कि तुमने बहुत अच्छा भोजन बनाया, बड़ा अच्छा घर का काम किया, साफ सफाई, ये सब इनकी प्रशंसा कर दो तो बहुत अंदर से प्रसन्न होती हैं।
वैसे ये काम करने में किसी से पीछे नहीं रहती हैं, लेकिन ये है इनकी जो प्रशंसा वाली चीज़ है वो इनको शुरू शुरू में बहुत कम मिलती है, लेकिन फिर भी ये अपने काम में पूरी तरह लगी रहती हैं। भाई स्थान, बहन स्थान, पराक्रम स्थान, खोज स्थान। अब आप देखेंगे कि वृश्चिक राशि की जो लड़कियाँ हैं वह शादी के बाद अपने ससुराल रहते हुए भी अपने भाई बहन का पूरा ध्यान रखती हैं। उनका भाई क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, उसको किसी सहायता की ज़रूरत है, उसे कोई सलाह की ज़रूरत, सब ये एक अच्छी सलाहकार बनकर अपने भाई की पूरी सहायता करती हैं। भाई भी इनका बड़ा सम्मान करता है। कोई भी काम करने से पहले बिना इनसे सलाह मशवरा का वो कोई भी काम नहीं करता है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि जो वृश्चिक राशि की महिलाएँ हैं, यह अपने पराक्रम के बलबूते अपने ससुराल में हर वो काम, सबका काम करने का प्रयास करती हैं। अपने मायके में भी विशेषकर अपने भाई का विशेष ध्यान रखती हैं, अपनी बहनों का भी ये ध्यान रखती हैं। और अगर कहीं वृश्चिक राशि की लड़कियां घर में सबसे बड़ी हुई तो ये अपनी जिम्मेदारी अपने लास्ट तक निभाती हैं। पूरा ध्यान रखना, घर में क्या है क्या नहीं है, इनके माँ बाप का स्वास्थ्य कैसा है, सब पूरा मतलब इनको पूरी गणित रहती है। काम भी करती रहेंगी, हालचाल भी लेती रहेंगी और आगे चल के अपने माता पिता का भी पूरा ध्यान रखती हैं। सुख भाव, वाहन, माता, मित्र, मकान। अब आप देखेंगे कि वृश्चिक राशि की जो लड़कियां होती हैं, यह शादी के बाद अपने पति, सास आदि के पूर्ण रूप से समर्पण रहती हैं। ये उनकी खूब सेवा करेंगी। कभी-कभी तो इनको खरी खोटी भी सुनने को मिल जाता है और यहाँ पर ये छोटा छोटी बात को लेकर बुरा मान जाती हैं, अंदर से बिल्कुल द्रवित हो जाती हैं कि इन्होंने कोई गलती नहीं किया, फिर भी इनको बेवजह डांट पड़ गई। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अपनी गलतियां दिखती नहीं हैं और अगर किसी बड़े बुजुर्ग ने कुछ कह भी दिया तो आपको धैर्य रखना चाहिए, क्योंकि आप धैर्य की देवी हैं। और वृश्चिक राशि जिसका स्वामी मंगल होता है, ये पराक्रम होता है, मंगल हमेशा दंगल कराने के जुगाड़ में रहता है।
इसलिए इनको अपने घर के मामले में हर कोई इनसे बस कमी इनकी दिख जाए तो सब लोग बिल्कुल जाओ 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 इनके ऊपर चढ़ लेते हैं, हाँ तुमने ये किया, ऐसा क्यों किया, मत अकेली जान की कहानी हो जाती है। लेकिन यहाँ पर भी वृश्चिक राशि की महिलाएं बड़ी बुद्धिमान होती हैं और अपने धैर्य का परिचय देती हैं। और मैं भी उनको यही सलाह दूंगा कि आप अपने धैर्य का परिचय दें। आपको अपना घर बनाना है, अपना संसार बनाना है। गलती सबसे हो जाती है, आपसे भी हो गई होगी, तो गलती को ना भी हुई है तो मान लो, अभी मान लेने, क्योंकि आपको अपने परिवार के साथ, पति के साथ, सास ससुर के साथ जीवन निर्वाह करना है। तो ये मान के कि हाँ हो सकता है गलती हो गई हो, इससे क्या होता है कि रात गई बात गई, आपका भी टेंशन खत्म हो गया। क्योंकि वृश्चिक राशि की महिलाएं जब बेचैन होती हैं तो इनका कभी-कभी तो बीपी बढ़ जाता है, इसलिए इनको तनाव तो कदापि नहीं लेनी चाहिए। गलती हुई भी तो ठीक, नहीं भी हुई तो ठीक, हो गई बस बात खत्म। उसके लिए किसी को विवाद करने का अवसर नहीं देना चाहिए। विद्या भाव, संतान भाव। अब आप देखेंगे कि वृश्चिक राशि की जो महिलाएं हैं, लड़कियां हैं, इनकी जब शादी हो जाती है तो ये शादी के दो तीन वर्ष के अंदर ही माँ बन जाती हैं। इनकी संतान भी बहुत सुंदर और बिल्कुल इनकी जैसी ही होती है। आप वृश्चिक राशि की महिला को और वृश्चिक राशि की महिला की लड़की को ठीक अगल-बगल खड़ा कर दो और दोनों का बचपन का फोटो मिलाओ, आप ताजुब करोगे, आश्चर्य में पड़ जाओगे, बिल्कुल दोनों सेम माँ बेटी। ऐसा यह भगवान की कृपा होती है कि इनकी संतान इनकी टू कॉपी बनती है। इनका पुत्र तो अपने पिता की छवि पर जाता है, लेकिन इनकी जो लड़की है वो बिल्कुल हूबहू अपनी माँ जैसी होती है। हाँ, यह है कि वो अपनी माँ से जिद्दी और गुस्सैल ज़्यादा होती है, पढ़ने में तेज रहेगी। अब चूंकि माँ की दुलारी भी होती है इसलिए उसको गुस्सा करने का अवसर भी मिलता है और लोग उसके गुस्से को हंसी हंसी स्वीकार भी करते हैं, लेकिन जिद्दी भी होती हैं। लेकिन पढ़ने लिखने में बहुत होशियार होती हैं। इनकी माँ अपनी बच्चियों को पढ़ाई में किसी से कम नहीं रहने देना चाहती है। अगर उनके लड़का बड़ा है, लड़की छोटी है, तो भी लड़के के बराबर लड़की को पढ़ाई लिखाई पूरा ध्यान रखती हैं। इसी कारण इनके बच्चे हमेशा अपने माँ के आज्ञा का पालन करते हैं और इनकी हर बात वो बिना ना नुकर के स्वीकार करते हैं।
रोग स्थान, कर्ज स्थान, मामा। अब मैंने आपको बताया कि वृश्चिक राशि में रोग शत्रु घर का स्वामी मेष राशि होती है, उसका स्वामी भी मंगल ही होता है। वृश्चिक राशि की महिलाओं को एक तो झूठ बिल्कुल पसंद नहीं है, वो चाहे इनका पति हो चाहे सास हो, कोई भी हो। ये झूठ पकड़ने की एक प्रकार की मशीन होती है। इनसे झूठ बोलोगे तो ये आंखों में आंखें डालकर समझ जाएंगी कि आदमी झूठ बोल रहा है या सत्य बोल रहा है। इसलिए जब ये किसी के झूठ को पकड़ लेती हैं, अधिक क्रोध करती हैं, तो बेवजह बात की बतंगड़ बन जाती है। इसलिए इनको अगर कोई इनसे बड़ा है, इनके परिवार का सदस्य है, ससुराल का सदस्य है, झूठ बोल रहा है, उसे आप समझते हुए भी हंसी में टाल दीजिए। उसके बाद को ये आप ये मत बताइए कि तुम झूठ बोले और मैं पकड़ लिया। इससे क्या होगा कि सामने वाला बेवजह आपसे क्रोध करेगा, आगे चल के हो सकता है आपकी बुराई भी कर दे। यहाँ वृश्चिक राशि की महिलाओं को बिल्कुल समझदारी से परिचय देना चाहिए। अब आप स्वास्थ्य के मामले में देखेंगे तो इनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। मैंने बताया कि जब ये अधिक क्रोध करती हैं या इनको कोई गलत बात का आरोप लगता है तो ये बहुत बेचैन हो जाती हैं, फिर इनको रात को नींद नहीं आती, परेशान रहती हैं। तो ये सब चीज़ों से इनको बचना चाहिए। इनका कोई बुराई भी कर रहा है तो करने दो, आप सत्य हैं बस, इस बात पे आप अडिग रहें। आपके जीवन में शत्रु कभी हावी होने नहीं पाएंगे। अब कर्ज स्थान देखा जाए तो वैसे तो ये लेन देन रखती हैं, किसी को दयावश सहायता करती हैं या किसी की ज़रूरत पड़ी तो उसको मदद भी करती हैं, और अपना धन ये वापस लेने में मास्टर भी होती हैं। ये सीधे में सीधी होती हैं और टेढ़े के लिए बहुत टेढ़ी होती हैं। इसलिए किसी की ये मदद करेंगी और अगर उसके पास धन आ गया और वो देने में नानुकर करता है तो ये अपने क्रोध को नियंत्रण नहीं कर पाती हैं, और जब तक अपना धन वसूल नहीं लेती हैं तब तक ये चैन से उसे बैठने भी नहीं देती हैं। यही कारण है कि इनको लेन देन अधिक नहीं करना चाहिए। उतना ही करो जिससे कि अगर सामने वाला ना दे तो आपको परेशान होने की ज़रूरत ना पड़े। पति स्थान, वैवाहिक सुख, व्यापार। अब आप यहाँ पर देखोगे कि वृश्चिक राशि की जो लड़कियाँ, महिलाएं शादी करके अपने ससुराल में आती हैं तो ये पति के लिए तरह तरह का सपने देखना, इनका पति ये बन जाए, इनका पति ये हो जाए, अपने पति को ये क्या कुछ खिला दें, क्या कुछ पिला दें, ये हमेशा इस विचार में रहती हैं। पति को जो सुख चाहिए, हर तरह के सुख ये देने में सक्षम रहती हैं। परंतु कभी-कभी ऐसा होता है कि इनकी बातों में कभी-कभी इनका पति इनसे हँसी मजाक में कुछ बोल दिया, कभी इनके मायके के बारे में अगर कुछ उल्टा सीधा बोल दिया तो ये क्रोध नियंत्रण से बाहर हो जाता है। यही चीज़ है कि वृश्चिक राशि की जब महिलाएँ हैं, इनको वैसे तो ठोकरों से बात ठोकर मिलता रहता है, लेकिन ये इतनी कर्मठ होती हैं कि ये हर मुसीबत का सामना करने के लिए तैयार रहती हैं। विशेषकर जब इनका पति अगर इनके लिए कुछ हँसी मजाक कहता है, कोई बुरी बात भी कह दे, तो आपको बिल्कुल क्रोध नहीं करना चाहिए। पहली बात तो वो आपका पति है, आपके जीवन साथी है, हर दुख सुख में वो आपका संरक्षक है। और दूसरा, जिस प्रकार आप घर में रहकर तमाम तरह की समस्याओं का सामना करती हैं, ऐसे ही आपका पति भी आप घर से बाहर जाने के बाद कितनी समस्याएँ उसको दिन भर में आती हैं, आपको इस बात पर भी विचार करना चाहिए। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आपको अपने पति की जगह पर भी कभी-कभी तुलना करते रहना चाहिए कि जिससे अगर पति बाहर से आया, थका हारा, किसी बात पे परेशान है, गुस्सा चिड़चिड़ा हो गया है, कुछ बोल दिया, तो आप उसके आने पर उसका पूरी तरह स्वागत करो। सुबह कोई बात वो बोल दिया तो रात गई बात गई, वो तो तब की बात है, सुबह हुई शाम हो गया, अब वो क्या बोला था वो भूल गया, हम भूल गए, वो भूले ना भूले हम भूल चुके हैं। वो आया, उसकी सेवा करना, सत्कार करना, अच्छे से बात करना, सुबह की बात लेकर क्रोध में रहना अच्छी चीज़ नहीं है। यहाँ क्या होता है, आप अपने स्वास्थ्य के से खिलवाड़ करती हैं और पति के साथ भी उतना प्रेम फिर नहीं रख पाती हैं जो रोज़ होना चाहिए। इसलिए रात गई बात गई, बात को तुरंत इस कान से सुनो, पति है कभी बोल दिया होगा, हम भी बोल देते हैं, वो भी बोल देते हैं। इस तरह कभी आप भी अवसर पाती हैं तो चूकती नहीं है, लेकिन वो सीरियस नहीं लेता है। इसी तरह आपको भी किसी उनकी बात का सीरियस नहीं लेना चाहिए। हाँ, यह है कि वो आपकी प्रशंसा नहीं करेगा, आपका उतना सम्मान नहीं करेगा जितना कि आप आशा करती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो आपको प्रेम नहीं करता है। वो आपको प्रेम करता है, आपकी भावनाओं का ध्यान रखता है, जो भी आपकी आवश्यकता है वो आपको लाकर देता है। इस बात से आपको पूरी तरह संतोष रखना चाहिए। वो घर में झगड़ा करना भी चाहे तो आप बिल्कुल अनसुना कर दो, जाने दो, मैंने कुछ सुना ही नहीं, बोला क्या बोला क्योंकि बात की बतंगड़ बनाना है तो बात के जवाब में ही बस बतंगड़ फिर चालू। तो हर घर में छोटी मोटी बातें होती रहती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि गृह कलह शुरू कर दो। कोई देखो बात बिगड़ रही है, बस सॉरी बोलने में दो शब्द सारी कहानी झंझट खत्म। हाँ बस पति भी कुछ बोलता है बोलने दो, ज़्यादा उसकी बातों पर पीछे ना पड़ो, क्यों बोले क्यों हाँ ऐसा। तो चूंकि आपके सप्तम घर में वृषभ राशि है, वृषभ राशि का स्वामी शुक्र है, शुक्र प्रेम, आनंद, सुख, वाहन, यात्रा सब कुछ देने वाला है। अच्छे आभूषण, अच्छे कपड़े, सौंदर्य प्रसाधन, तो ये सब चीज़ें आपको तब और शोभा लगेगी जब आप अपने पति के साथ प्रेम से रह रही हो। उसने कुछ बोल दिया और आपने अपने दिल से तुरंत निकाल दिया, आपकी यहाँ पे जो महानता होगी पूरा परिवार आपकी वाह वाह करेगा। इससे आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और आगे चलकर आपका पति भी आपसे प्यार करेगा, कोई ऐसी बात नहीं बोलेगा, क्योंकि उसको पता है इसको कुछ भी बोलो ये बुरा नहीं मानती। बस यही सबसे अच्छी चीज़ है। दुर्घटना, एक्सीडेंट, मृत्यु स्थान। अब आप देखोगे कि मिथुन राशि, ओ आप देखेंगे कि वृश्चिक राशि की महिलाएं बहुत तेज तर्रार होती हैं, वाहन आदि चलाने की बड़ी शौकीन होती हैं। भगवान की दया से इनको वाहन आदि होता भी है, लेकिन यह भी है, लेकिन यह है कि इनको वाहन आदि चलाते समय कभी तेज गति से तो बिल्कुल वाहन नहीं चलाना चाहिए। आप आराम से वाहन चलाइए। बच्चों को स्कूल छोड़ने जाना है छोड़िए, बच्चों को लाइए, कहीं बाज़ार भी जाना है तो यहाँ पर आप जितना आराम से वाहन चलाएंगी उतना आप चोट चपेट से बची रहेंगी। वैसे तो कोई बड़ी दुर्घटना नहीं होती है, लेकिन फिर भी सावधानी रखना बहुत ज़रूरी होता है। धर्म स्थान, भाग्य स्थान। अब आप देखेंगे कि वृश्चिक राशि की जो महिलाएं होती हैं दिल की निश्चल होती हैं, साफ कोमल हृदय। क्रोध भले ये करें, किस पे किसी का कोई कमी पा गई, लेकिन ये भगवान भी इनको उतना ही प्रेम करता है, क्योंकि ये इनके दिल में किसी तरह की मैल नहीं होती है। ये ईर्ष्या तो अपने दिल में रख ही नहीं पाती हैं। अगर किसी से गुस्से में आए तो ये तुरंत बिना बोले रह भी नहीं पाएंगी, लेकिन एक बार बात बोल दिया, खत्म हो गई। अब इनके भाग्य स्थान में चूंकि कर्क राशि बैठती है, उसका स्वामी चंद्रमा होता है, तो ये भगवान की पूजा पाठ करती रहती हैं, समय समय पे व्रत उपवास भी करती हैं। जब भी व्रत उपवास करेंगी अपने पति, ससुराल, पति, भाई आदि के लिए ये भगवान से कुछ ना कुछ प्रार्थना करती रहती हैं।
और भगवान इनकी प्रार्थना स्वीकार भी करते हैं क्योंकि ये निश्चल भी होती हैं। इस तरह से देखा जाए तो इनका जो भाग्य है, ये भाग्यवान होती हैं। जब इनकी शादी हो जाती है, शादी के बाद जब इनके ऊपर जिम्मेदारियां बढ़ने लगती हैं तो असली परीक्षा इनके यहीं से शुरू होती है। लेकिन यहाँ पर इनका भाग्य साथ देता है, इनके सास ससुर भी इनका सम्मान करते हैं, इनकी प्रशंसा करते हैं, इनके बच्चे बिल्कुल आज्ञाकारी होते हैं। तो इस तरह से ये अपने पूजा पाठ से भगवान की श्रद्धा नित्य पूजा पाठ करती रहती हैं और उसमें भी हनुमान चालीसा भी करती हैं, शंकर जी भगवान की पूजा करती हैं और अपने सभी देवता की ये पूजा करती हैं, जो भी इनके धर्म के भगवान हैं, ये उनकी श्रद्धा निष्ठापूर्वक अध्ययन करती हैं, आराधना करती हैं और उसका इनको मनचाहा लाभ भी मिलता है। कर्म स्थान, पिता स्थान, मान सम्मान, प्रसिद्धि। अब आप देखोगे कि वृश्चिक राशि की जो महिलाएं हैं ये अपने मान सम्मान के प्रति बहुत सचेत रहती हैं। ऐसा कोई भी ये काम ना ही करेंगी जिससे इनके मान सम्मान में ठेस लगे। <coughs> सॉरी। लेकिन जहाँ ये नौकरी करती हैं, काम करती हैं, ये वहाँ बहुत सतर्क रहती हैं। समय से काम पूरा करना, समय से ऑफिस जाना, समय से ऑफिस से घर आना, तो इस तरह से ये ना तो किसी के अपमान करती हैं और ना अपना अपमान ये बर्दाश्त करती हैं। और भगवान की दया से ये अच्छे अच्छे पदों पे जाती हैं, बड़े बड़े प्रशासनिक अधिकारी भी बनती हैं। लेकिन वहाँ पर ये अपने धैर्य और सूझबूझ से काम लेती हैं, जिससे इनके मान सम्मान में कभी कमी नहीं आता है। इसीलिए इनके पिता तो इनकी प्रशंसा करते ही हैं, इनके ससुर आदि बड़े बड़े अधिकारी लोग भी इनकी खूब प्रशंसा करते हैं और इनको जीवन में अच्छा खासा मान सम्मान प्राप्त होता है। लाभ स्थान बड़ा भाई। अब आप देखोगे कि वृश्चिक राशि की जो महिलाएं हैं वो अपने लाभ के लिए सतर्क होती हैं। अगर वो हाउस वाइफ भी हैं तो घर में कुछ न कुछ सिलाई कढ़ाई करती रहेंगी, कुछ नहीं हुआ तो अपने बच्चों की कपड़े सिलना, ये सब करना। तो इनको अपने लाभ के लिए ये सतर्क रहती हैं। किस तरह से दो पैसा आवे, दो पैसा बचे, इस तरह से ये अपने काम में ये बहुत सतर्क होती हैं। अगर ये व्यापार बिजनेस में जाती हैं तो जो भी व्यापार बिजनेस करेंगी इसमें इनको बहुत अच्छा खासा लाभ मिलता है और मनचाहा लाभ मिलता है, जिससे ये बहुत संतुष्ट रहती हैं।
व्यय स्थान, यात्रा स्थान, खर्चा स्थान। अब आप देखोगे कि वृश्चिक राशि की जो महिलाएं हैं, शादी के बाद ये यात्रा खूब करती हैं, या यूँ कहा जाए कि इनको यात्रा करने का खूब अवसर मिलता है। ये देश विदेश भी जाती हैं, दूर दूर की यात्रा करती हैं, टहलने घूमने अच्छे अच्छी जगहों पर ये अपने बच्चे, परिवार, पति के साथ जाती हैं। हाँ, ये है कि जब ये यात्रा करती हैं तो खर्चा में कोई कंजूसी नहीं करेंगी, कोई चीज़ पसंद आया खरीद लेंगी। कभी-कभी तो ये ठगी का भी शिकार हो जाती हैं, क्योंकि ठग लोग इनको ऐसा समझाएंगे ये सामान ऐसा है वो है, और ये समय कम पैसा अधिक ले लेंगी बाद में। लेकिन यह है कि ये निश्चिल होती हैं, ठग भी गई तो कोई इनको दुख नहीं होता है, चलो उसका भला हो। इस तरह से ये क्षमा की देवी की तरह होती हैं, किसी के प्रति द्वेष ईर्ष्या नहीं पालती हैं, यात्रा खूब करती हैं और अपने बच्चे, पति आदि के साथ इनको यात्रा करने में बड़ा आनंद आता है और उनके साथ ये खूब प्रसन्न रहती हैं। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि वृश्चिक राशि की महिलाओं को संघर्ष के बाद एक संघर्ष खत्म नहीं हुआ, दूसरा कोई ना कोई संघर्ष आ गया, यानी समस्याएं, और विशेषकर इनको गृह घर के मामले में। अब मैं वृश्चिक राशि की महिलाओं को सिर्फ यही बताना चाहता हूं कि आप धैर्य की देवी हैं, आपको कभी भी क्रोध अधिक नहीं करना चाहिए। आपको अपना घर बनाना है, आपका घर आपके पति के घर में ही आपका घर है, इसलिए आप अपने पति की बात का तो कदापि बुरा मानो ही मत। उनको उल्टा जवाब दे देने से कौन सी आपको महारत हासिल हो गई, राजियासत मिल गई। इसलिए उनकी बात कह दिया, उनके भी क्या दिमाग में आ गई कोई बात, पता नहीं आपको परेशान करने के लिए कहते हैं या खुश करने के लिए कहते हैं या चिढ़ाने के लिए कहते हैं, तो उनकी बातों का आप सीरियस ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आपको अपने पति, बच्चे, सास ससुर आदि का पूरा ध्यान रखना चाहिए और कुछ ना कुछ घरेलू कार्य जैसे सिलाई, कढ़ाई, पेंटिंग, गीत संगीत, नृत्य आदि भी करते रहने चाहिए। इससे आपका समय भी बचेगा और ये सब कार्य करने में आपको आनंद भी खूब आएगा, आपका खूब मन भी लगेगा और इससे आपका पूरा परिवार हंसी खुशी से व्यतीत होगा। तो मित्रों, मैंने आज आप लोगों को वृश्चिक राशि की महिलाओं के वैवाहिक जीवन के विषय में जो बताया है, मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नमस्कार।